तो हम आगे हैं कृष्णा नगर है माई जूस बॉक्स जाने के लिए है और यहां पर एक बहुत अच्छा सा मंदिर भी है इसके पीछे यह लोकेशन इतनी अच्छे है कि यह कृष्णा नगर मेट्रो स्टेशन से मुश्किल से 20 कदम की दूरी पर वॉकिंग तो अगर अगर आप थोड़ा सा इन सिटी रहते हो और अगर यह जगा दूर लग रही है कृष्णा नगर तो मेट्रो से आ जो और वैस मेट्रो के बगल में है एक वीडियो बना ले हैं आपर यह वाला एरिया मुझे सबसे सुन्दर लगा बट यह शाम को 6 बजे के बाद ही खुलता है और अभी बज़ रहे हैं 4 तो अब हमें उपर जाना होगा तो हम बैठ गें खिड़की के बिलकुल बगल में आपर मस्क बॉलिवोड सॉंग्स बच जाते तो और मजा आता था वीडियो पॉस करके आप मेन्यू पढ़ सकते हो इसमें बहुत सारी विराइटी है और काफी रीजनेबिल है और यहां पर कोरियन स्नो संडे भी मिलता है जो कि पूरे लखनो में आज की डेट में तो सिफ यहीं मिलता है तो सबसे पहले मैंने मंगाया था अपना फेवरेट वाटरमेलन जूस यह शायद उसी में उसी जूसर में बनाया है जहां पर शायद बीट रूट जूस भी बनाऊगा तो इसमें हलका सा बीट रूट का भी टेस्ट था बट अच्छा था बिल्कूल भी पानी नहीं मिलावा था आइस नहीं थी कोई नमक चीनी नहीं डाला था मतलब मैंने उन्हें बोला था कि नमक मत डालना तो उन्होंने कुछ भी नहीं डाला था बिल्कुल प्यूर जूस था फिर हमने नेक्स चीज मंगाई थी असाइ बोल यह क्या होती है यह आइस्क्रीम के उपर बहुत सारे फूर्ट और नत्स और थोड़े से कॉनफलेक्स का टाइप की भी चीजें डाली भी होती है और इसे मिक्स करके खाना होता है तो हमने चौकलेट आइस्क्रीम का बेस मंगा अब आप अपनी पसंद की भी डलवा सकते हो रांडम भी वह डाल सकते हैं जैसा भी ठीक लगे और अब देखेंगे की हमें कैसा लगा चिवडा बढ़ा है जो ago i5 जए हुजह मुझे तो फूट बहुत पसंद है और आइस्क्रीम इस पसंद दो मुझे तो यह बहुत टेस्टी लगाता बट मेरे भाई ग्लेन को यह कुछ खास नहीं लगा और मुझे यह बहुत टेस्टी लगा दो और मुझे यह वर्थ प्राइस लगा तर यह थी सबसे मज़ेदार चीज कोरियन स्नो संडे अगर किसी को भी आइस्क्रीम को शौक है तो यह जरूर जरूर खानी चे और जो वह मेरे हाथ में बहले अगर आ कोरियन स्नो संडे मुझे यहां की बेस्ट चीज लगी और उसमें बहुत सारे से और पूरे लगनों में अभी और यह कहीं नहीं आई है तो यहां पर जाके पक्का पक्का ट्राइक करना बहुत ही फलफी और बहुत ही लाइट आइस्क्रीम है क्वांटिटी बहुत अच्छ खेलागी प्लाइबर और लुक्रीम है तो यहां लोगी